कि अगर हो पास वो तो हिचकियां अच्छी नहीं लगती, बिना मौसम के बादल बिजलियां अच्छी नहीं लगती, बिना मौसम के बादल बिजलियां अच्छी नहीं लगती।
हम्म।
और मिले रेस्पॉन्स तो लड़के बहुत तारीफ करते हैं, जो ठुकरा दे इन्हें वो लड़कियां अच्छी नहीं लगती, जो ठुकरा दे इन्हें वो लड़कियां अच्छी नहीं।
क्या बात है, वाह वाह वाह। मैं तो सच बता रहा हूं, एक आदमी चला गया टैटू वाले के पास, बोले भाई तेरा टैटू गुदवा दे।
हाँ।
क्या करोगे? बोले कि कुछ नहीं यार, वो गर्लफ्रेंड का नाम गुदवाना है। वो जब उसने गोदा तो रोने लग गया। तो मैंने पूछा क्या हुआ यार, दर्द हो रहा है? बोले नहीं यार, स्पेलिंग मिस्टेक हो गई,
<laughs> बहुत बढ़िया।
करीना लिखवाना था कुतरीना लिखवा था।
<laughs> हाँ,
तो, तो ये टैटू तो ऐसे ही होता है सर, टैटू, टैटू वाले का तो क्या कहा जाए।
अरे मेरे टैटू के पीछे मत पड़ो, तुम मेरे परिवार में ज़्यादा ध्यान मत लगाओ। मैं तुमसे एक बात कह रही हूँ कि अनमोल हूँ मैं, तुम तो मेरा दाम नहीं हो, मैं जिसको याद रखूँ ऐसा नाम नहीं हो, और मिल जाएंगी तुम्हारी गोपियाँ तुम्हें कहीं, मैं जिसकी राधिका हूँ तुम वो श्याम नहीं हो।
हाँ कह दो, बहुत अच्छा,
तो आप वो फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर वाला सुनाए जो उनका मन था।
हाँ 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 हाँ
<laughs> सुनाओ सुनाओ।
सही बात है। हम जिसमें समय देखते वो सारिणी हो तुम, और प्रेम संविदा की कार्यकारिणी हो तुम, और बातों में मेरे ऐसे यहां तंज मत करो, मैं इच्छाधारी हूं तो इच्छाधारिणी हो तुम।
हाँ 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 हाँ, वाह वाह। ये ये इच्छाधारी विच्छाधारी कुछ नहीं है, ये काले रंग का वो जीव है जिसको हम Kavi Sammelan जीवी कहते हैं, और ये Kavi Sammelan में है। मैं केवल एक बहुत अच्छी सी बात कह के इन्हें आमंत्रण देती हूँ कि काव्य पाठ करें।
जी जी,
फैसला कोई भी हो दिल में उतर कर करना, फैसला कोई भी हो दिल में उतर कर करना, जो तुझको दिल में रखे उसको हम सफर करना। और मेरे माथे की लकीरें भी यही कहती है अंबर, ये मोहब्बत है ज़रा सोच समझ कर करना, ये मोहब्बत है ज़रा सोच समझ कर करना।
बहुत बहुत
तो आप काव्य पाठ ही करें।
जी, बिल्कुल ठीक बात है। बात ही बात में इकरार किया जाता है, इतनी रातों को कहाँ यार क्या जा, कहा जाता है, और सोच समझकर तो दिल लगाते नहीं हैं हम, क्योंकि सोच समझकर प्यार नहीं व्यापार किया जाता है।
<laughs> ओहो, हाँ हाँ, बहुत बढ़िया, क्या बात कह दी। अब मेरा मन है कि ये काव्य पाठ करे, वरना इससे ज्यादा पोल खुल सकती है कि आज मंजर खराब हो जाता गर पुराना हिसाब हो जाता, आज मंजर खराब हो जाता गर पुराना हिसाब हो जाता, ठीक है बात बढ़ नहीं पाई वरना तू बेनकाब हो जाता।
तो सोच समझकर हम <laughs> देखो मैं जो वाह, बहुत अच्छे।
हाँ
हर वक्त सनम हिचकियां अच्छी नहीं लगती, कॉलेज में जब से यार अपना इश्क चला है। बल्कि आप लोगों के लिए तो ये कहूं कि दफ्तर में जब से यार अपना इश्क चला है, उस दिन से हमें छुट्टियां अच्छी नहीं लगती।
क्या बात है।
उस दिन से हमें छुट्टियां।
उस दिन मैं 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 यदि आपकी इजाजत हो तो मुझे इस बात पे कुछ बात कहने का मन है
कह लो, ये तो इजाजत दे ही देंगे, इनका क्या जा रहा है।
<laughs> कि अगर हो पास वो तो हिचकियां अच्छी नहीं लगती, बिना मौसम के बादल बिजलियां अच्छी नहीं लगती, बिना मौसम के बादल बिजलियां अच्छी नहीं लगती।
हम्म,
और मिले रेस्पॉन्स तो लड़के बहुत तारीफ करते हैं, जो ठुकरा दे इन्हें वो लड़कियां अच्छी नहीं लगती, जो ठुकरा दे इन्हें वो लड़कियां अच्छी नहीं।
क्या बात है, वाह वाह वाह। जम के बरसूं मैं अपने जिस्म को बादल कर दूं, आज खुद को मैं तेरे प्यार में पागल कर दूं।
<laughs> हाँ, ओ my God.
जम के बरसूं मैं अपने जिस्म को बादल कर दूं, आज खुद को मैं तेरे प्यार में पागल कर दूं। और तू भटकता है कहाँ खुशबुओं की चाहत में, आ मेरे पास तुझे छू के मैं संदल कर दूं।
<laughs> भटकता है, वाह, अच्छा है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
लो।
भाई साहब, मोहब्बत को भी देखूंगी मैं, नफरत को भी देखूंगी। जब आप किसी को प्रेम करते हैं, हाँ आ जाइए, बुला लीजिए, फोन पे बात कर रहे हैं। रात्रि के इस प्रहर आपका फोन आया है। मैं नहीं कहती ऐसा, shambhu shikhar जी कहते हैं कि इस समय केवल दो ही प्रकार के लोगों का फोन आता है, एक उधार वाले का, एक जुगाड़ वाले।
अच्छा,
नहीं, पूछ लो आप।
नहीं सही बात है। और इनको उधार कौन देता होगा,
<laughs>
तो इनके पास तो जुगाड़ का ही आया। जी
सुनिएगा, जिसे आप सबसे ज्यादा प्रेम करते हो, मैं फोन वाले की बात नहीं कर रही, मैं सबसे कह रही हूँ जिसे, हाँ <laughs>
हाँ, कंफ्यूज मत करो, कविता सुनाओ जिसे सबसे ज्यादा प्यार। जी जी
सुने, पूरे पूरी मस्ती में है सारे।
हाँ,
सुनिएगा, अब आप साथ बैठ जाइए, अब वो कोई बदतमीजी नहीं कर रहे।
किसके साथ?
अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है, मैं समझ गई, आप इतना सुरीला बचपन से ही बोलते हैं। सुने, मिटा जो कानों तक नहीं पहुंचे वही अल्फाज मत होना।
क्या बात है
मैं मेरे सबसे अच्छे शब्द आप तक पहुंचा रही हूं। जिसे आप प्रेम करते हो, आप आपस में पति पत्नी हो सकते हैं, प्रेयसी प्रियवर हो सकते हैं, आप आपस में किसी भी रिश्ते में एक दूसरे के साथ हो सकते हैं, आप बहन भाई हो सकते हैं, मित्र हो सकते हैं, पिता पुत्री हो सकते हैं, पिता पुत्र हो सकते हैं, माँ पुत्री हो सकते हैं, माँ पुत्र हो सकते हैं, शिष्य गुरु हो सकते हैं, ईश्वर भक्त हो सकते हैं। जिसे सबसे ज्यादा प्रेम करते हो, जिसके साथ कमिटेड हो और जिसके लिए आप चाहते हैं कि वो आपके साथ कमिटेड हो, मैं पंक्तियां निवेदित करती हूँ, सुनना रहा
जी, स्वागत।
कि जो कानों तक नहीं पहुंचे वही अल्फाज मत होना, जिसे दिल जान ना पाए कभी वो राज मत होना।
क्या बात,
है मुमकिन गलतियों से गलतियों का भी तो हो जाना। अब चौथी पंक्ति पर हाथ तैयार हो और लगे कि आपके मन की बात अनामिका के मुंह से निकल गई, तो आपका यही मन यही साथ चाहिए जो आप अब तक मेरा साथ दे रहे हैं। सुनिएगा कि जो कानों तक नहीं पहुंचे वही अल्फाज मत होना, जिसे दिल जान ना पाए कभी वो राज मत होना। है मुमकिन गलतियों से गलतियों का भी तो हो जाना, है मुमकिन गलतियों से गलतियों का भी तो हो जाना। मुझे तुम कुछ भी कह लेना, मुझे तुम कुछ भी कह लेना, मगर नाराज मत होना।
क्या बात है, वाह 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 वाह।
मुझे तुम
कि बातों में वो पहले से अधिक मीन हो गई, बातों में वो कोरोना में सर क्या हुआ, आप जहां कहीं भी जाइए वहीं पे सैनिटाइजर।
वाह।
मैं मंदिर गया वहां पर भी सैनिटाइजर, मैं तो चंद्रामृत समझकर चाट गया, मुझे अल्कोहल का स्वाद आया। मैंने कहा एक दो बार और दो। बोले बिहारी हो क्या? मैंने कहा तुम्हें कैसे पता लगा? बोले कल एक डिब्बी लेके भाग गया, क्योंकि हमारे यहां तो वैसे बैन है, लोग सैनिटाइजर से ही काम चला रहे थे।
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, वाह
कि बातों में वो पहले से अधिक मीन हो गई, मौका मिला तो दो से भले तीन हो गई। करते थे सैनिटाइज जिसे इश्क से अपने, जाने वो किसके संग क्वारंटीन हो गई, जाने वो किसके संग।
वाह।
थोड़ा सा इको बढ़ा दो, थोड़ा सा। जाने वो किसके संग क्वारंटीन हो गई। मोदी जी कांग्रेसियों से खेल रहे हैं, मोदी जी कांग्रेसियों से खेल रहे हैं, यूपी के आशिक योगी जी को झेल रहे हैं, अखिलेश अपने चाचा से ही खेल रहे हैं, राहुल जी अखाड़े में डंड पेल रहे हैं, राहुल जी अखाड़े में डंड पेल रहे हैं।
हम्म
धन्यवाद। चीनी को जमा करके फिर से गन्ना बना दूं।
फिर से गन्ना बना दूं।
जबरदस्त।
बहुत बढ़िया।
मैं तो अद्भुत ही कवि हूं, क्लास में अध्यापक आए, बोले कौन बेवकूफ है, खड़ा हो जा, तो मैं ही खड़ा हो गया।
हाँ।
बोले तुम बेवकूफ हो, मैंने कहा नहीं सर आप अकेले खड़े अच्छे नहीं लगते।
अच्छा।
चीनी को जमा कर, संस्कृत का अध्यापक आ गए, बोले तमसो मां ज्योतिर्गमय, इसका हिंदी में अनुवाद करो।
हाँ।
मैंने किया, मां तू सो जा, मैं ज्योति के पास जा रहा हूं। चीनी को जमा, हिंदी के अध्यापक आ गए, बोले राहुल गांधी देश के प्रधानमंत्री बनेंगे, इसमें कौन सा अलंकार है? मैंने कहा जी असंभव अलंकार है। चीनी को जमा कर, मोदी जी चले गए थे नासा, वैज्ञानिकों ने दो मिसाइलें दे दी, मोदी जी ने पूछा इन मिसाइलों का मैं क्या करूंगा? वैज्ञानिक बोले सर आपको तो आदत है, फेंक देना। चीनी को जमा करके फिर से गन्ना। मैं सच बता रहा हूं, ये बहुत बड़ा, हम लोग नवरत्न कंपनी में से हैं, इसलिए एक बार आगे से पीछे तक इसरो ने कल ही परसों ही एक बहुत बड़ा उपग्रह फिर से लॉन्च किया है। सारे लोग एक बार जोरदार तालियां इसरो के लिए बजाइए।
हम्म। बहुत बढ़िया।
राजीव सर, ये इसरो के लिए तालियां बहुत जरूरी थी, क्योंकि इसरो से मेरा बचपन का नाता है।
हम्म।
जब मैं पहली बार स्कूल गया तो मैडम बोली लड़कियां उस रो में बैठेंगी, लड़के इसरो में बैठेंगे, तो अपना इसरो से उस दिन का नाता है। चीनी को जमा कर, गणित का अध्यापक आ गए, बोले एक्स की वैल्यू बताओ। मैंने कहा जो हमें छोड़कर चली गई हमारी नजरों में उसकी कोई वैल्यू नहीं। चीनी को जमा करके फिर से, अंग्रेजी का अध्यापक आ गए, बोले खूबसूरत लड़की को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? मैंने कहा खूबसूरत लड़की को अंग्रेजी में I love you कहते हैं। चीनी को जमा, मैं तो ट्रेन में आ रहा था, बीच वाली बर्थ पे सो रहा था, ऊपर पे तीस चालीस, नीचे पे अस्सी नब्बे, तो तीस चालीस ने अस्सी नब्बे से पूछा, बोली बहन तेरी उम्र क्या है? अस्सी नब्बे बोली होगी कि अड़तीस चालीस। अब उसने उससे पूछ लिया तेरी क्या है? बोली होगी कि अठारह बीस। मैं तो बीस के बरस से धड़ाम से नीचे गिरा। बोली भाई साहब क्या कर रहे हो? मैंने कहा जी पैदा होने की कोशिश। चीनी को जमा करके फिर से गन्ना बना दूं। मैं सच बता रहा हूं, हिंदी का अध्यापक आ गया, बोले आमंत्रण और निमंत्रण में फर्क बताओ। मैंने कहा जो निमंत्रण नीम के पेड़ के नीचे से दिया जाता है उसे निमंत्रण कहते हैं, जो आम के पेड़ के नीचे से दिया जाता है उसे आमंत्रण कहते हैं। चीनी को जमा करके फिर से, गणित का अध्यापक फिर आ गए, बोले मैंने तुम्हारे पिताजी को दो हजार रुपए छह प्रतिशत ब्याज पर दस दिन के लिए, तो दस दिन बाद कितना लौटाएंगे? मैंने कहा वो नहीं लौटाएंगे। बोले क्यों तुम्हारे पिताजी गणित नहीं जानते? मैंने कहा जी आप मेरे पिताजी को नहीं जानते। चीनी को जमा, मैंने तो बचपन में पिताजी से कह दिया था पिताजी लव मैरिज करूंगा। बोले बेटा लव मैरिज कर लियो, शक्ल दिखा के तो होगी नहीं।
ये।
चीनी को जमा करके फिर से गन्ना बना दूं। सीटी के लिए धन्यवाद। चीनी को जमा कर, मुझे देखकर सीटी बजाने वाले
ये, ये वही उल्लू छाप गधे।
कमाल है। चीनी को जमा करके फिर से गन्ना। विज्ञान के अध्यापक आ गए, बोले बच्चे का पैदा होना सोशियोलॉजी का टॉपिक है कि बायोलॉजी का? मैंने कहा जी बच्चे का चेहरा मोहरा माता पिता पे गया हो तो बायोलॉजी का। चीनी को जमा करके फिर से गन्ना बना।
आ रहा है, आ रहा है, समझ में आ रहा है।
क्या समझदार लोग हैं आप लोग साहब, वाह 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 वाह। अंजुम रहबर की दो लाइनें याद आ गई कि अपने जख्मों को भी आईना बनाया हमने, आपको हंसता हुआ चेहरा दिखाने के लिए। इतना आसान नहीं खुद का तमाशा करना, कलेजा चाहिए औरों को हंसाने के लिए। क्या
कई बार ऐसी घटनाएं घट जाती हैं। अब मैं शंभू जी का मूड बना देती हूँ, सुने सुने कि वादा है हर जन्म में बार बार मिलूंगी।
जी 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 वाह,
देखा कई सारों का बन रहा ये मोहल्ला।
पहले ही लाइन पे बन गया, बाकी की लाइन छोड़ो कुछ और जोर जाड़ दे, अपना काम हो गया।
नहीं, बाकी मैं पूरी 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 सुनाऊंगी, पूरी सुनाऊंगी। ये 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 चारों देखो, अब बैठ जाइए, आप आइए, आप जितनी तेजी से आए।
तीन ही होते थे, अब चार हो गए क्या?
नहीं ये अच्छा एक हट गए उनमें से, ये तीन <laughs> ये सही, आप अलग हैं बिल्कुल, बहुत बढ़िया, कितने शरीफ हैं।
<laughs> जी मिलिए आप पहले, वादा है।
मैं पंक्तियां निवेदित करती हूँ कि वादा है हर जन्म में बार बार मिलूंगी, रिश्तों को आजमाना वफादार मिलूंगी, रिश्तों को आजमाना वफादार मिलूंगी, तुम भी बढ़ा ही देना अपना हाथ मेरी ओर, लेकर के राखी हाथ में तैयार मिलूंगी, लेकर के राखी।
ठीक कह रही हैं अनामिका जी।
हाँ
अनामिका जी के यहाँ पे शायद ये परंपरा हो कि रक्षाबंधन और वैलेंटाइन डे एक ही दिन मनाया जाता हो तो जी जी
नाज नहीं, हमारे यहाँ हमारे यहाँ बिल्कुल ये परंपरा है। तो ऐसे में क्या करते हैं कि भाई के पास अकेले नहीं जाते, पति को भी साथ ले जाते हैं, तो हम दोनों एक साथ मना लेते हैं।
बहुत अच्छे।
देखिए आप लोगों का तो कुछ नहीं है, आप रामलाल की बारात में जाते हैं और श्यामलाल का बैंड अच्छा बजता है तो उसी में ही नाचने लगते हैं।
हाँ
मैं आपको बता दूं, इस बारात का रामलाल मैं हूं और आप मेरी बारात में आए हैं। मैं पंक्तियां निवेदित करती हूँ।
जी, स्वागत है, कहिए।
कई बार आजकल Facebook व्हाट्सएप का ऐसा चस्का लगा है, कई बार ये पता नहीं रहता कि सामने कौन है। और ये इतने प्रिय जो ये मेरे भूतपूर्व नौजवान साथी हैं, हाँ नहीं मैं ये बिल्कुल नहीं कहूँगी बुजुर्गियत को प्राप्त हो चुके हैं, ये ये हाँ भूतपूर्व नौजवान साथी।
भूतपूर्व ये सब अभूतपूर्व नौजवान हैं। अनामिका जी, बदन होता है बूढ़ा, मन की फितरत कब बदलती है?
हाँ।
पुराना कुकर क्या सीटी बजाना छोड़ देता है?
तो ये सब भूतपूर्व नहीं अभूतपूर्व है।
हाँ हाँ, वही ये जो अभूतपूर्व भूतपूर्व जो भी है, मैं इन्हें प्रणाम करती हूँ।
हाँ।
मैं तो इनके बारे में एक बात बता रही हूँ, आजकल जब चैटिंग करते हैं मैसेंजर पे, इन्हें ये नहीं पता रहता कि सामने कौन है। ऐसे मैं एक सलाह दे देती हूँ और फिर मैं अपने मूल तेवर पर आती हूँ।
हम्म जी।
ये केवल आपके मनोरंजन के लिए था जो हम कर रहे हैं, पंक्तियां लेकिन निवेदित जरूर करती हूँ। सुने, ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि सामने कौन है। तब कहती हूँ कि चमकता जगमगाता एक भ्रामक जाल निकला था।
अच्छा।
चमकता जगमगाता एक भ्रामक जाल निकला था, हुए ब्लैकमेल स्क्रीनशॉट से सब माल निकला था।
क्या बात है।
हुए ब्लैकमेल स्क्रीनशॉट से सब माल निकला था। समझकर सुंदरी जिसको सनम दिन रात की चैटिंग, कईयों के साथ हो चुका है।
हम्म
समझकर सुंदरी जिसको सनम दिन रात की चैटिंग, असलियत सामने आई तो सुंदर लाल निकला था।
बहुत अच्छे। कि उसके तराने मुक्तकों में गुनगुना रहा, उसके तराने मुक्तकों में गुनगुना रहा, आंखों को ख्वाब अब भी उसी के दिखा रहा, कॉलेज के दिनों में किसी ने चूम लिया था, कॉलेज के दिनों में किसी ने चूम लिया था, अब तक जुबां पे स्वाद लिपस्टिक का आ रहा।
वाह।
अब तक उस दिन सिंह साहब मुझे पता चला कि मैक की लिपस्टिक महंगी नहीं स्वादिष्ट भी होती है। अब तक जुबां पे स्वाद लिपस्टिक का आ रहा। और चार लाइनें सुनिएगा, जो जो आपने डिमांड की थी मैं तीन वो सुना देता हूं कि तुम्हारे साथ बैठे टाइम का कुछ यूज हो जाए, तुम्हें चाहे कि देखें दिल बहुत कंफ्यूज हो जाए, हमारी हर कहानी हर जगह सुर्खी बने दिल भर, कभी हम तुम मिले ऐसे कि ब्रेकिंग न्यूज हो जाए।
बहुत बढ़िया, वाह।
और जो सर कह रहे थे कि आप सब अपनी अपनी सीटों से चार चार लाइन चार चार इंच उठ जाएंगे, तो चार इंच नहीं उठिएगा, पूरे दो फुट उठिएगा और धन्यवाद करने आ जाइएगा। हाँ मैं कुछ सुनाऊं, आप दो फुट उछलने लगे तो कोई फायदा नहीं है, पॉपकॉर्न जैसा लगे।
बहुत बढ़िया।
आप यहाँ पे आकर के सीधा हमारा धन्यवाद कर दीजिएगा। ना हमसे बात करती हो, न खुल के मुस्कुराती हो, भला दिल में है ऐसा क्या जुबां से कह न पाती हो, अजब दुर्गंध सी आती है सांसों से तेरी दिलबर, बताओ आज कल क्या तुम कोई गुटका चबाती हो, बताओ आज कल क्या तुम कोई। और चार अंतिम लाइनें सुन लीजिए।
सभी कामों को मैं अपने बड़ा ही फास्ट करता हूँ, जहां से स्टार्ट करता हूँ वहीं पर लास्ट करता हूँ।
हाँ, वहीं पर।
विरोधी हूँ मैं जाति वर्ण की ओछी व्यवस्था का, मोहब्बत जब भी करता हूँ तो इंटरकास्ट करता हूँ। मोहब्बत जब भी सच्चा हो अपना प्यार तो क्या इस जहां का डर। गुलबन के गुलिस्तान वफा में खिलेंगे हम, अब के बिछड़ रहे हैं तो कुछ रंज मत करो, अगली बहार आएगी और फिर मिलेंगे हम। आप सबका बहुत बहुत आभार।